Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज़ आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। तो गाइज़ आज मैं आपको Raw coconut के परांठे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने Raw coconut के पीसेस कट कर लिए हैं और मेरे को चीनी चाहिए और आधा गिलास दूध चाहिए। तो मैंने मिक्सी में इन सबको अच्छे से दरदरा पीस लेना है। तो मैंने सबसे पहले इसमें Raw coconut के पीसेस ऐड कर लिए, फिर चीनी ऐड कर ली है, फिर इसमें मैंने दूध ऐड कर लेना है और इन सबको मैंने दरदरा पीस लेना है। यह परांठे खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। मैं इनको मीठे परांठे बना रही हूँ। कई लोग इनको नमकीन भी बनाते हैं, लेकिन मेरे को यह परांठे मीठे खाने पसंद हैं, तो मैं मीठे परांठे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ आपको। तो मैंने कढ़ाई में घी डाल दिया है और मैंने देसी घी डाला है और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखना है। और अब मैंने इसमें सौंफ और छोटी इलायची का पाउडर बनाया था, वह आधा टेबलस्पून मैंने इसमें ऐड कर लिया है और इसको थोड़ा सा पकने दूंगी। और इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी। 1 pinch black pepper मैंने ऐड किया है इसमें। इसके बाद फिर मैंने जो coconut का पेस्ट बनाया है दरदरा, वह इसमें ऐड कर लूँगी। और मैंने मीडियम फ्लेम पर इसको पकाना है। आंच को मैंने हाई नहीं करना है, नहीं तो जो हमारा coconut का पेस्ट है वह जल जाएगा। तो अब हम इसको अच्छे से चम्मच से चलाते रहेंगे, बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। इसको हमने ड्राई होने तक पकाना है और चम्मच से आपने लगातार चलाते रहना है और बीच-बीच में इसको चेक करते रहना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है, नहीं तो यह नीचे लग जाएगा। और इसके अंदर हमने जो दूध डाला था वो बिल्कुल सूख जाए। इसको पकने में 20 मिनट्स का टाइम लगता है, तो आपने इसको पेशेंस से पकाना है। थोड़ा टाइम तो लगता है इसको। जब तक यह बिल्कुल ड्राई ना हो जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। तो नारियल के परांठे जो हैं वह मीठे बनते हैं। चाहो तो आप नमकीन भी बना सकते हैं, लेकिन यह मीठे परांठे खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने यह परांठे की रेसिपी आज आपको शेयर की है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको मेरी यह परांठा की रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए गाइज़, यह ठंडा हो गया है, तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे।
और आटा को मैंने पहले से ही गूंद लिया था। मैंने एक बाउल लिया था और इसमें वन टेबल स्पून देसी घी डाला था और गुनगुना पानी से मैंने इसको गूंद लिया था और फिफ्टीन मिनट्स इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था। और स्टफिंग भी हमारी ठंडी हो गई है। अब हम आटे की लोइयाँ बना लेंगे और मैंने मीडियम साइज़ के बॉल बनाने हैं इसके। आप चाहो तो इसकी लोइयाँ बड़ी या छोटी बना सकते हैं। और यह नारियल के परांठे खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप इस रेसिपी को एक बार अपने घर में बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैंने दो लोइयाँ बना ली है, मीडियम साइज़ की बनाई है मैंने। अब मैंने उंगलियों से इनको प्रेस कर लेना है। और इनको मैंने कटोरे का शेप दे देना है। अंगूठे से आपने बीच में प्रेस करना है और उंगलियों को पीछे की साइड से बीच में प्रेस करना है और हमारा कटोरा बन जाता है अच्छे से। अब हमने स्टफिंग भर देनी है इसके अंदर। तो मैंने दो टेबलस्पून इसमें स्टफिंग ऐड कर ली है और मैंने चारों साइड से अच्छे से गोल गोल फिराते हुए एक जगह सारे कोनों को इकट्ठा करना है और इसको अंदर की साइड मोड़ देना है और नीचे की साइड इसको अंगूठे से प्रेस कर देना है। ये देखिए मैं किस तरीके से बना रही हूँ, ठीक इसी तरीके से आपने बनाना है। और दूसरे परांठे में भी हम सेम इसी तरीके से स्टफिंग भर देंगे। पहले इसको कटोरा बना लेंगे, फिर इसमें दो चम्मच हमने स्टफिंग ऐड कर लेनी है। और चाहो तो आप स्पून से भी नीचे की साइड प्रेस कर सकते हो, नहीं तो उंगलियों से प्रेस कर लेना है नीचे की साइड हमने। तो ऐसे हमने मोड़ते हुए बिल्कुल सारे कोनों को एक जगह इकट्ठे करना है। और जो ऊपर आटा इसका बचता है, चाहो तो आप तोड़ के निकाल सकते हैं, नहीं तो आप नीचे की साइड इसको प्रेस करके दबा सकते हैं, ठीक मेरी तरह। अब मैंने इसके ऊपर आटा स्प्रेड कर लेना है और ऐसे उंगलियों से चारों साइड अच्छे से प्रेस करना है ताकि जो हमारी स्टफिंग है वह चारों साइड अच्छे से फैल जाए।
अब हम बेलन से इसको चपटा कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा जो परांठा है वह बन रहा है। तो हमारी स्टफिंग भी एकदम अच्छे से सेट हो गई है परांठे के अंदर और यह बाहर बिल्कुल भी नहीं निकली। अब दूसरे परांठे को भी हम ठीक इसी तरीके से बना लेंगे। तो उंगलियों से पहले प्रेस कर लेना है और फिर हमने बेलन से इसको अच्छे से रोटी की शेप दे देनी है। तो देखिए गाइस, इसमें भी स्टफिंग अच्छे से सेट हो गई है और यह भी बिल्कुल नहीं फटा। बस इस बात का ध्यान रखना है आपने कि बेलन को आपने बिल्कुल धीरे धीरे करके प्रेस करना है, ज़ोर से नहीं प्रेस करना है, नहीं तो ये फट जाते हैं। तवा को मैंने गैस पर गर्म करने के लिए पहले से ही रख रखा था और मैंने अब परांठा इसके ऊपर डाल दिया है। और अब हम इसको अच्छे से कुक कर लेंगे। हमने मीडियम फ्लेम पर ही इसको कुक करना है। तो एक साइड पक गया है, अब हम इसके ऊपर देसी घी लगा देंगे और मैंने ब्रश की सहायता से इसके ऊपर देसी घी लगा लिया है। और देखिए कितना अच्छे से फूल रहा है। अब मैंने इसको दूसरी साइड भी पलट लेना है और इसके ऊपर भी देसी घी लगा लेना है और इसको फिर से पलटूंगी। आपने इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है, फ्लेम को हाई नहीं करना, नहीं तो ये जल जाएंगे। और स्पैचुला से इसको प्रेस करते रहना ताकि ये कच्चे न रह जाए। तो ये देखिए गाइज, मेरा एक परांठा बनकर हो गया है रेडी। अब मैं दूसरा परांठा भी इसी तरीके से बना लूँगी। तो अब मैंने पलट लेना है इसको दूसरी साइड, एक साइड पक गया है तो इसके ऊपर घी लगा लेना है और इसको भी अच्छे से कुक कर लेना है।
तो अब दूसरी साइड पलट लेते हैं। तो ये देखिए, यह भी कितने अच्छे से फूल रहा है। एकदम फूला फूला सा पराठा बन रहा है। मेरे घर में यह नारियल के परांठे सबसे ज़्यादा मेरे बच्चों को पसंद है। दूसरा परांठा भी बनकर रेडी हो गया है। अब हम प्लेट में इसको सर्व कर लेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो मैंने सबसे पहले थाली में परांठे रख लेने हैं। उसके बाद फिर मैंने योगर्ट फ्रूट सैलेड रख लेना है। उसके बाद फिर मैं फ्रूट कस्टर्ड ऐड कर लूँगी। तो लीजिए गाइज़, हमारी आज की थाली बनकर हो गई है रेडी और एक स्पून रख लूँगी साइड में। तो अब मैं एक परांठा बीच से तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना अच्छे से हमारा परांठा पक गया है और ये देखिए बीच से एकदम खिला खिला सा दिख रहा है। परांठे के टुकड़े को मैं योगर्ट फ्रूट सैलेड में डिप करके दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है। वाह, खाने में तो बहुत अच्छा है। तो चलिए गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।